हेलो दोस्तों, आप सभी को Shubh Labh GK Classes में स्वागत है। अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। आज है 27 अक्टूबर 2023। आज की इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन, लेज के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है महेंद्र सिंह धोनी। यानी महेंद्र सिंह धोनी को लेज के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा डी, महेंद्र सिंह धोनी। अब देखिए, पूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? मोहम्मद शमी। रिलायंस रिटेल जियो मार्ट के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? महेंद्र सिंह धोनी। यूनिक्लो इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? कैटरीना कैफ। एक्सन मोबिल के ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? ऋतिक रोशन। और महिलाओं के फैशन ब्रांड डब्ल्यू ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? अनुष्का शर्मा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय चुनाव आयोग ने किसे अपना नेशनल आइकॉन बनाने का निर्णय लिया है? और इसका सही आंसर है राजकुमार राव। यानी भारतीय चुनाव आयोग ने राजकुमार राव को अपना नेशनल आइकॉन बनाने का निर्णय लिया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा डी, राजकुमार राव। भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? श्री राजीव कुमार। अब देखिए, नैसकॉम के उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? और यह है सिंधु गंगाधरन। मास्टरकार्ड इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है रजनीश कुमार। प्रवर्तन निदेशालय यानी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के निर्देशक कौन है? राहुल नवीन। नैसकॉम के अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक कौन बने हैं? राजेश नाम्बियर। और भारतीय महिला टीम के मुख्य कोच कौन बने हैं? Amol Majumdar. Next question, Mike Johnson को किस देश के प्रतिनिधि सभा के नए स्पीकर के रूप में चुना गया है? और इसका सही आंसर है अमेरिका। यानी माइक जॉनसन को अमेरिका के प्रतिनिधि सभा के ने नया स्पीकर के रूप में चुना है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी, अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्पताल सेवा सशस्त्र बल के महानिदेशक बनने वाली पहली महिला कौन बनी है? और इसका सही आंसर है air marshal doctor Sadhana Saxena Nair. यानी अस्पताल सेवा सशस्त्र बल के महानिदेशक बनने वाली पहली महिला air marshal doctor Sadhana Saxena Nair है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा D, air marshal doctor Sadhana Saxena Nair. Next question, हाल ही में किस देश ने भारत को मुफ्त पर्यटक वीजा प्रदान किया है? और इसका सही आंसर है श्रीलंका। यानी हाल ही में श्रीलंका ने भारत को मुफ्त पर्यटक वीजा प्रदान किया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए, श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ बैठक के लिए किर्गिस्तान की दो दिवसीय यात्रा पर गए हैं? और इसका सही आंसर है एस जयशंकर। यानी हाल ही में एस जयशंकर ने शंघाई सहयोग संगठन के बैठक के लिए किर्गिस्तान रवाना हुए हैं। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा C, S Jaishankar. Next question, राष्ट्रीय स्तर का सरस आजीविका मेला 2023 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? और इसका सही आंसर है गुरुग्राम। यानी राष्ट्रीय स्तर का सरस आजीविका मेला 2023 का आयोजन गुरुग्राम में किया जा रहा है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी, गुरुग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में एरोस्पेस शिक्षा और नवाचार को बढ़ावा देने हेतु एयरबस ने किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? और इसका सही आंसर है आईआईटी कानपुर। यानी भारत में एयरबस एरोस्पेस शिक्षा और नवाचार को बढ़ावा देने हेतु एयरबस ने आईआईटी कानपुर के साथ समझौता किया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा B, IIT Kanpur. Next question, केंद्र सरकार ने किस राज्यों में जमरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम के तहत शामिल करने को करने के लिए मंजूरी दी है? और इसका सही आंसर है उत्तराखंड। यानी केंद्र सरकार ने उत्तराखंड राज्य में जमरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम के तहत शामिल करने को के लिए मंजूरी दी है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा डी, उत्तराखंड। अब देखिए K M sorry P M K S Y A I B P इसका फुल फॉर्म क्या होता है? प्रधानमंत्री कृषि इरिगेशन योजना accelerated irrigation benefit programme. Important है, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर नामक एक पहल प्रारंभ किया है जिसका उद्देश्य लुप्त प्राय नीलगिरी तहर प्रजाति का संरक्षण और सुरक्षा करना है? और इसका सही आंसर है तमिलनाडु। यानी तमिलनाडु राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर नामक एक पहल प्रारंभ किया है जिसका उद्देश्य लुप्त प्राय नीलगिरी तहर प्रजाति का संरक्षण और सुरक्षा करना है। 25 करोड़ रुपए की परियोजना नीलगिरी तहर की संरक्षण की संख्या की अनुमान लगाना, उनके अखंडित आवासों को बहाल करना और उन कुछ स्थानों पर प्रजातियों को फिर से स्थापित करना है, लक्ष्य है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा डी, तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन में आयोजित एशियाई पैरा खेल पैरा खेल 2023 में 50 मीटर राइफल प्रोन एस एच एक स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? और इसका सही आंसर है सिद्धार्थ बाबू। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए, सिद्धार्थ बाबू। यानी चीन में आयोजित एशियाई पैरा खेल एशियाई पैरा खेल 2023 में 50 metre rifle prone H S एक स्पर्धा में स्वर्ण पदक सिद्धार्थ बाबू ने जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन में आयोजित एशियाई एशियाई पैरा खेल 2023 में तीरंदाजी के compound open mixed team event में भारत के राकेश कुमार और शीतल देवी ने कौन सा पदक जीते हैं? और इसका सही आंसर है स्वर्ण पदक। यानी चीन में आयोजित एशियाई पैरा खेल 2023 में तीरंदाजी के compound open mixed team event में भारत के राकेश कुमार और शीतल देवी ने स्वर्ण पदक जीते हैं। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए, स्वर्ण पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन में आयोजित एशियाई पैरा खेल 2023 में पुरुष बैडमिंटन एकल एस एल फोर स्पर्धा में भारत के सुकांत कदम ने कौन सा पदक जीते हैं? और इसका सही आंसर है कांस्य पदक। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी, कांस्य पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवा में आयोजित सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 में महिलाओं के 45 किलो में स्नेच और कुलभार वर्ग में स्वर्ण पदक किसने जीता है? और इसका सही आंसर है दीपाली घुरसाले। यानी गोवा में आयोजित सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 में महिलाओं के 45 किलो में स्नैच और कुलभार वर्ग में स्वर्ण पदक दीपाली घुरसाले ने जीते हैं। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए, दीपाली घुरसाले।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हर साल विश्व पोलियो दिवस यानी वर्ल्ड पोलियो डे कब मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है 24 अक्टूबर, यानी हर साल विश्व पोलियो दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी 24 अक्टूबर। विश्व पोलियो दिवस 2023 का विषय यानी थीम क्या है? A healthier future for mother and children, माताओं और बच्चों के लिए एक स्वस्थ भविष्य। अब देखिए अक्टूबर महीने में मनाए गए दिवस। 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया, 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, 3 अक्टूबर को विश्व प्रकृति दिवस, 4 अक्टूबर को विश्व पशु कल्याण दिवस, 5 अक्टूबर विश्व शिक्षक दिवस, 8 अक्टूबर विश्व वायुसेना दिवस, 9 अक्टूबर विश्व डाक दिवस, 10 अक्टूबर राष्ट्रीय डाक दिवस, 11 अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, 12 अक्टूबर विश्व दृष्टि दिवस, 13 अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस, 14 अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस यानी वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे, 15 अक्टूबर विश्व छात्र दिवस, 16 अक्टूबर विश्व खाद्य दिवस, 17 अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस। अब करंट अफेयर्स रिवीजन में काल के करंट अफेयर्स 26 अक्टूबर 2023 के करंट अफेयर्स को रिवीजन करेंगे। बीसीसीआई ने किसे भारतीय महिला टीम के मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया है? और इसका सही आंसर है अमल मजुमदार, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा D Amal Majumdar. Next question, edtech startup Henry Harbin education ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? और इसका सही आंसर है चेतन भगत, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A Chetan Bhagat. Next question, भारतीय सेना और किस देश की सेना के बीच एक संयुक्त द्विपक्षीय प्रशिक्षण अभ्यास अभ्यास हरिमाऊ शक्ति 2023 शुरू हुआ है? और इसका सही आंसर है मलेशिया, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा B Malaysia. Next question, Bengal की खाड़ी में उठे चक्रवाती हमून को किस देश द्वारा नाम दिया गया है? और इसका सही आंसर है ईरान, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए ईरान। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय मूल के वैज्ञानिकों को अमेरिका के सर्वोच्च टेक्निकल क्षेत्र के सम्मान नेशनल टेक्नोलॉजी और इनोवेशन मेडल से सम्मानित किया गया है? और इसका सही आंसर है सी सुब्रा सुरेश और अशोक गाडगिल, यानी इसका सही आंसर हो जाए सी दोनों ए एवं बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अंतरिक्ष स्टार्टअप ने स्वदेश निर्मित विक्रम एक रॉकेट का अनावरण किया है? और इसका सही आंसर है स्काई रूट एरोस्पेस, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा D Skyroot Aerospace. Next question, किस देश की वैज्ञानिकों ने ट्राईमेरेसुरस और यूटीजी नामक सांप का एक नई प्रजाति की खोज किया है? और इसका सही आंसर है म्यांमार, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी म्यांमार। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह ने कहा इफ्को के नैनो डीएपी प्लांट का उद्घाटन किए हैं? और इसका सही आंसर है गुजरात, गुजरात के गांधीनगर में, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस फिल्म निर्माताओं को जियो मामी मुंबई फिल्म महोत्सव में सिनेमा उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी दोनों ए एवं बी, मणिरत्नम और लुका गुआडोनमी गुआडामिनो। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय रैंकिंग टेबल टेनिस चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? और इसका सही आंसर है मानव ठक्कर, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा B Manav Thakkar. Next question, राष्ट्रीय रैंकिंग टेबल टेनिस चैंपियनशिप में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? और इसका सही आंसर है दिया चिलते, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए दिया चिलते। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन में आयोजित एशियाई पैरा खेल 2023 में महिला लॉन्ग जंप स्पर्धा में भारत की निमिषा सुरेश ने कौन सा पदक जीते हैं? और इसका सही आंसर है स्वर्ण पदक, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए स्वर्ण पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन में आयोजित एशियाई पैरा खेल 2023 में पुरुषों की भाला फेंक टी फोर्टी सिक्स स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? और इसका सही आंसर है सुंदर सिंह गुज्जर, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा D Sundar Singh Gujjar. Next question, चीन में आयोजित एशियाई पैरा खेल 2023 में पुरुषों की शॉटपुट एफ फिफ्टी सेवन स्पर्धा में भारत के सोनम राणा को कौन सा पदक मिला है? और इसका सही आंसर है रजत पदक, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी रजत पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन में आयोजित एशियाई पैरा खेल 2023 में बैडमिंटन मिश्रित युगल स्पर्धा में भारत के नितेश कुमार और थुलासी मथी मुरुगेसन की जोड़ी ने कौन सा पदक जीता है? और इसका सही आंसर है कांस्य पदक, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी कांस्य पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण कोरिया में आयोजित एशियाई निशानेबाजी चैंपियनशिप में 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम स्पर्धा में भारत के सरबजीत सिंह और सुरभि राव को कौन सा पदक मिला है? और इसका सही आंसर है रजत पदक, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी रजत पदक।